लेकिन वीरू कैसे क्या, क्या रीड कर रहे हैं मार्केट्स में इस समय? निफ्टी पे पहले बात करी जाए।
देखिए आशीष, आज सुबह मेरी अप्रोच थी पोस्ट ओपनिंग मैं एक ट्रेड लूंगा। हमने सत्रह दो सौ की कॉल ली, व्यू एग्जैक्टली उस वक्त दो थे कि हम जाएंगे सत्रह एक सौ अस्सी को टेस्ट करेंगे। ये एग्जैक्टली अगर आप देखें नौ बज के अट्ठारह मिनट का व्यू था। हम जाएंगे सत्रह एक सौ अस्सी को टेस्ट करेंगे, इंटरडे हाई सत्रह एक सौ अस्सी है। हमने ली थी कॉल सत्रह दो सौ की, पैंतीस पर इंटरडे हाई उसका सत्तर था, डबल हो गई। मैंने आउटलुक अगर आप देखें निफ्टी पे ट्विटर पे शेयर कर दिया था कि बुक दिस स्ट्राइक। व्यू असली आशीष सत्रह दो सौ का इसलिए था, सत्रह एक सौ अस्सी का इसलिए था क्योंकि आपने कल भी देखा था, जो सुबह मैंने आपको पिरामिड्स दिखाए थे कि सबसे स्ट्रॉन्ग कॉल राइटिंग सत्रह दो सौ की स्ट्राइक पे ही हुई थी। यानी हमारे पास एक स्कोप सत्रह एक सौ अस्सी तक का था और वहां पे हमने वो कॉल्स प्रॉफिट कर ली। बाकी जिम्मेदारी थी Nifty Bank की। जब सत्रह एक सौ अस्सी पे निफ्टी खड़ा था कि वो छत्तीस पाँच सौ के ऊपर डिलीवर कर रहा है या नहीं, नहीं किया उसने। तो अब क्या करना चाहिए? देखिए, मैंने सुबह Nifty Bank पे कोई ट्रेड नहीं लिया था। मैंने यही कहा था कि छत्तीस पाँच सौ के ऊपर निकलेगा तब ट्रेड के बारे में बात करेंगे, जब तक ये इसके ऊपर सस्टेन ना करे। आइए अब क्या अप्रोच रखनी चाहिए। देखिए, अब हम बिल्कुल मिड में खड़े हैं। सुबह हमने एक बेहतरीन ट्रेड किया, ऑप्शन ट्रेड, जो हमें मिला स्टैट्स के मुताबिक वो मिलना था, वो मिल गया। अब जरा आप कॉल्स और पुट्स के स्टैट्स लेके आइए। देखिए, इस बात को आपको जहन में रखना पड़ेगा, चाहे वो यूएस फ्यूचर्स डाउन हो या अप हो, कुछ भी हो, कि आ, कल एक्सपायरी डे है और इतने वाइल्ड स्विंग के बाद ऑप्शन राइटर्स को बहुत अच्छे प्रीमियम्स मिल रहे हैं कॉल और पुट बेचने के लिए। एक बार जरा प्लीज आप निफ्टी की कॉल्स पुट्स लेके आइए। आशीष, आप एक चीज अपनी स्क्रीन पर देखिए, किस कॉल राइटर के पास सबसे स्ट्रॉन्ग कन्विक्शन है? दैट इज 17,200, यानी 21 अप्रैल की कॉन्ट्रैक्ट में ये कॉल राइटर पूरा कन्विक्शन लेके बैठा है और 17,000 की पुट पे करीब बासठ लाख का आउटस्टैंडिंग हुआ है। ये मुझे कहता है बॉस कि अब फिलहाल अगर आपने दिन में पैसा कमा लिया है तो please stay out of me. Index कह रहा है निफ्टी एटलीस्ट। तो मैं यहां पर आशीष अब निफ्टी पे कोई कॉल नहीं लूंगा। नेक्स्ट ट्रेड बनेगा वो बनेगा Nifty Bank पे। क्यों लिखा है स्क्रीन पर। Nifty Bank पे ट्रेड इसलिए बनेगा क्योंकि निफ्टी के दो कॉल राइटर्स और पुट राइटर्स बहुत कन्विंसिंगली अगर आप देखें अपना ग्रिप लेके बैठे हैं। आज आप निफ्टी का आशीष इंट्राडे हाई देखिए, वो है एग्जैक्टली छत्तीस पाँच सौ। लोवेस्ट ट्रेजेक्टरी देखिए वो है छत्तीस एक सौ। देखिए किस तरीके से डायरेक्टर साहब ने गलत कॉल डाल दी यहाँ पे, छत्तीस पाँच सौ बोला था मैंने, लेकिन आप देखिए छत्तीस हजार की पुट पे आशीष चौबीस लाख का आउटस्टैंडिंग हुआ है, दैट्स ह्यूज. और छत्तीस पाँच सौ की कॉल में हैवी आउटस्टैंडिंग हुआ है। तो आशीष नेक्स्ट ट्रेड हम लेंगे Nifty Bank पे, इफ इट वॉलेट्स छत्तीस हजार या फिर छत्तीस पाँच सौ, तब ट्रेड लेंगे और उसकी शेडो में कोई निफ्टी पे ट्रेड लेना होगा तो लेंगे। अदरवाइज अगर आपने निफ्टी की वो कॉल सुबह ट्रेड करी है तो please stay out of indices. Ashish.